हेलो एवरीवन, आज थर्टी फर्स्ट दिसंबर 21 है, यानी आज साल का आखिरी दिन है। कल से एक नया चेंज होगा, नया साल स्टार्ट होगा। कहने को केवल डेट बदलेगी, कहने को ईयर बदलेगा। और हम सभी लोग जाते हुए साल को हमेशा विदा करते हैं और नए साल में बहुत सारी नई उम्मीदों के साथ अपनी स्टार्ट करते हैं। मैं आप सभी को कुछ मैसेज देना चाहूंगा। पिछले दो साल से हमने काफी टफ टाइम को फेस किया है। अभी फिर से एक बार आप देख रहे हो कि हम सुन रहे हैं कि थर्ड वेव्स आने के चांस हैं, पर अच्छी बात यह है कि हम लोग अब जीना सीख गए हैं कोविड के साथ, पता है क्या करना है और क्या नहीं करना। और इतने टफ टाइम को देखने के बाद आप सभी लोगों में मुझे उम्मीद है कि अब एक बात तो समझ में आ गई है कि हम जीवन में हर समय को गुजार सकते हैं और हर चीज समय के साथ गुजर जाती है। हो सकता है आप में से कुछ लोग ऐसे भी हों जिन्होंने अपने को खोया हो या बहुत टफ टाइम को देखा हो, बट आने वाला समय मुझे उम्मीद है कि बहुत अच्छा होगा और धीरे-धीरे चीजें नॉर्मल होती जाएंगी और होने लगी हैं। आप सभी को भी मैं नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं देना चाहूंगा। 22 और आने वाला हर दिन जीवन का नया हो। एक बात मैं आप सभी बच्चों को कहना चाहूंगा कि अक्सर यह होता है कि हम हर साल लास्ट डे में यानी थर्टी फर्स्ट दिसंबर को अक्सर ये प्लान करते हैं कि अब हम जीवन में अगले साल से या एक जनवरी के बाद ये ये नए सपनों के साथ एक नया साल स्टार्ट करते हैं। पर आपने पिछले कई सालों में ये नोटिस किया होगा कि वो कई बार पूरा नहीं हो पाता, क्योंकि हम वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ही डिसाइड करते हैं। मेरा मानना है कि एक थॉट आपकी जीवन को बदल सकता है। One thought change your entire life. उसके लिए ना थर्टी फर्स्ट दिसंबर की जरूरत है, ना मंडे की जरूरत है, ना दिवाली की, ना ईद की, ना होली की, किसी चीज की जरूरत नहीं। यानी यदि आपने एक बार संकल्प ले लिया और उस संकल्प को पूरा करने के लिए आगे बढ़ गए तो मैं श्योर हूं कि आप जीवन में वो सब पा जाओगे। तो 22 के लिए मैं आपको एक ही मैसेज देना चाहूंगा, क्योंकि ये चैनल एजुकेशनल चैनल है, आप सब लोगों के अपने सपने हैं और आपने अपने लाइफ में जो जो डिसाइड किया, जो जो आप अपने जीवन को देखना चाहते हो, पाना चाहते हो, सबसे पहले तो सपने केवल वही पूरे होते हैं जो खुली आंखों से देखे जाते हैं। तो जो आपका ड्रीम है, जो आप बनना चाहते हो, पहले उसको एक ब्लैंक पेज पे लिखो कि आप अपनी लाइफ को आज से एक साल बाद, पांच साल बाद या दस साल बाद कैसे देखना चाहते हो। और जब आप लिखोगे तो आप देखना धीरे-धीरे आपकी लाइफ में एक क्लियरिटी आती जाएगी कि आप जीवन में क्या बनना चाहते हो और क्या करना चाहते हो। और जब आप अपने सपने को एक ब्लैंक पेज पे लिखेंगे, आपका ड्रीम हो सकता है कि आप iit क्रैक करना चाहो, आप डिफेंस में जाना चाहो, आप NIMCET क्रैक करना चाहो, आप यूपीएससी क्रैक करना चाहो, आप कैट क्रैक करना चाहो, या व्हाटएवर जो भी एजुकेशन वाला चैनल है इसलिए मैं ऐसी बात कर रहा हूं। पर हो सकता है कुछ भी आपका, आपको जैसे अभी मैंने बच्चों से पूछा तो कुछ ने बोला कि सर हम चाहते हैं बाद में एक एनजीओ स्टार्ट करें या गरीब बच्चों को पढ़ाएं, व्हाटएवर।
जो आप चाहते हो पहले जरा उसको एक क्लियर थॉट के साथ लिखो, फिर उसके लिए क्या एक्शन लेना पड़ेगा कि आपका सपना पूरा हो जाए, वो सेकंड स्टेप है। हर इंसान सपना देखता है और बहुत कुछ जीवन में बनना चाहता है, पर एक चीज जो मैंने देखी है कि सबके पास सपने भी होते हैं, क्या करना होता है ये भी पता होता है, पर एक्शन प्लान नहीं होता। और याद रखिए, विदाउट एक्शन प्लान जीवन में कभी कुछ नहीं हो सकता। यदि आपके पास बहुत अच्छी स्टोरी है और आप सोचते हो कि अगर मैं इस पे एक फिल्म बनाऊं तो ये फिल्म बहुत हिट होगी, हिट होगी फ्लॉप होगी, ये जब डिसाइड होगा जब फिल्म बन जाएगी। अगर स्टोरी आपके दिमाग में ही है तो वो आपके दिमाग के साथ ही चली जाएगी। यानी अगर आपका सपना आपके अंदर ही है तो वो सपने के साथ ही आप हो सकता है दुनिया से चले जाएं। बेटर है कि उस सपने को पूरा करने के लिए एक्शन लें। अगर आपने एक्शन प्लान लिया, सबसे पहले कि आपको क्या करना होगा उसके लिए एक प्रॉपर एक्शन प्लान लीजिए और जुट जाइए बिना मुड़े बिना पीछे देखे। और एक इंपॉर्टेंट चीज जो मैं हमेशा हर बच्चे से एक्सपेक्ट करता हूं, जीवन में सफलता की सबसे बड़ी जो कुंजी है, की है, वो है डिसिप्लिन, रेगुलरिटी और पंक्चुअलिटी। अगर आप हाईली डिसिप्लिन है तो आपको कभी कोई नहीं हरा सकता। आप कभी भी देखिए जो नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे प्लेयर्स होते हैं, एक हाइट के बाद भी वो अपनी रेगुलर परफॉर्मेंस प्रैक्टिस कभी नहीं छोड़ते, क्योंकि उन्हें पता है कि इस हाइट तक आने के लिए उन्हें जो मेहनत करनी पड़ी उससे कई ज्यादा मेहनत उस पोजीशन को बनाए रखने के लिए करनी होती है। आप भी वही थॉट रखिए, पहले तो आपको एक हाइट अचीव करनी है और फिर उसको मेंटेन करना है। ये दोनों बातें बहुत जरूरी हैं। पर इन सब के लिए एक इंपॉर्टेंट चीज है, वो है आपके पास एक प्रॉपर एक्शन प्लान। जब कई बच्चे मुझसे बोलते हैं कि सर हम सोचते हैं कि हम यूपीएससी की तैयारी करें, हम सोचते हैं कि हम NIMCET की तैयारी करें, मेरा मन है कि मैं आईआईटी में जाऊं, मेरा मन है कि मैं इसरो में जाऊं, मेरा मन है मैं साइंटिस्ट बनूं, ऐसे बहुत सारी बातें बोलते हैं। मैं बोलता हूं ये मन है इसका छोड़ दो, इसके लिए एक्शन प्लान क्या है सर पता ही नहीं। आज का समय ऐसा है कि आज हर तरह की इंफॉर्मेशन हम कलेक्ट कर सकते हैं। हम आज स्मार्टफोन यूज करते हैं, उसका स्मार्ट यूज करना चालू करिए। देखिए आपको आपके सपने पूरे करने के लिए क्या-क्या रास्ते चुनने पड़ेंगे, फिर उन रास्तों पे, उस वे पे कैसे चला जाए। Impetus gurukul हर तरह के बच्चों को सपोर्ट करता है, करता है और आगे भी करता रहेगा। कहीं आपको दिक्कत आए आप जरूर Impetus gurukul से कांटेक्ट करिए, आपको 100% सफलता मिलेगी। दूसरा, मैं चाहता हूं आप सभी एक संकल्प बोल लें। पिछले कई सालों से Impetus gurukul ये काम कर रहा है और Impetus gurukul में पढ़ने वाले बच्चों ने भी किया है। आप सबको भी बोलूंगा कि अगर कभी कोई आपकी मदद करे तो जीवन में जब आप इस लायक बन जाओ कि आप किसी की मदद कर सको तो कम से कम एक बच्चे की एजुकेशन में मदद जरूर करना। फाइनेंशियल सपोर्ट से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है इमोशनली और कैरियर सपोर्ट। तो हो सके तो आप भी अपने जीवन में एक या एक से अधिक बच्चों को मदद करना, उनको आगे बढ़ाना।
ये थॉट भी अपने अंदर रखिए, क्योंकि मेरा मानना है कि यदि आप सोचते हो कि मुझे किसी की मदद करना है तो आप मदद किसी की जब ही कर सकते हो जब आप इस लायक हो कि आप मदद कर सको। यानी अगर आप ये सोचते हो कि आपके वजह से 10 लोगों के जीवन में कुछ अच्छा हो, तो पहले आपको अपने जीवन में अच्छा करना पड़ेगा। कहीं ना कहीं ये थॉट आपको आगे बढ़ाएगा। तो इसी थॉट के साथ, इसी सेशन के साथ मैं एंड करूंगा। आप सब लोगों को 22 और आने वाले हर साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका हर दिन नया हो, मैं तो कहूंगा कि कल 1 जनवरी हैप्पी ना हो, बल्कि हर दिन हैप्पी हो। और हर दिन हैप्पी जब ही होगा जब आपने जो सोचा है वो आप कर रहे होंगे। तो once again happy new year and all the best, best of luck. Thank you.